तो आज मिठे बाबा के तेरा तारिक के महावाक्य है मिठे बच्चे तुम्हारी सची सची दीपावली कहां होगी बाबा कहते हैं दुनिया वालों के तो दीपावली एक दिन की होती है वो अगले साल के लिए इंतजार करते है और हमारी दीपावली रोज होती है दीपावली में क्या करते है दीपक जगाते हैं तो बाबा ने हमारा चैतन ने दीपक जगाया तो जगाने वाला तो बाबा ही है लेकिन हम निम्त बनते और आत्माओं का भी दिपक जगाते अर्थात ज्यान के लिए रास्ता बताते ज्यान का रास्ता बताते अब बच्चे भी अंदों की लाठी बनते हो गाइड बनते हो तो मास्टर गाइड बनते हो, मास्टर लिबरेटर बनते हो तो यही तुक दिपक जगाना हुआ तो हमारी दिवाली तो रोज ही होती है रोज ही खुशिया मनाते हैं तो बाबा कहते हैं मीठे बच्चे तुम्हारी सची सची दिपावली तो नई दुनिया में हो इसलिए इस पुरानी दुनिया के उठे उच्छ सब आदी देखने की दिल तुम्हें नहीं हो सकती इसलिए इस पुरानी दुनिया के जूठे उच्छ सब आदी देखने की दिल तुम्हें नहीं हो सकती प्रश्ण है तुम होली हंस हो तुम होली हंस हो और तुम्हारा कर्तब वे क्या है बताओ जो होली हंस होते हैं उनका कर्तब वे क्या होता है खुद पवित्र बने और औरों को भी पवित्र बने और मुख्य खोली हंस का काम क्या होता है हंस कहते हैं हंस बुद्धी कितना भी नेगेटिव है सराउंडिंग लेकिन तो भी वह प्रकाश को पॉजिटिविटी को ढूंड लेगा कंकर और मोती उसमें से मोती मोती चुग लेगा दूद और पानी है दूद दूद पी लेगा हंस बुद्धी तो बाबा कहते हैं तो मोले यह आंस हो तुमारा कर्तव क्या है आंसर हमारा मुख्य कर्तव है एक बाप की याद में रहना एक बाप की याद में रहना और सबका बुद्धियोग एक बाप के साथ जोडाना और सबका बुद्धियोग एक बाप के साथ जोडाना हम पवित्र बनते और सब को बनाते हैं मनुष्य को देवता बनाने के कर्तव में सदा ततपर रहना है हमें मनुष्य को देवता बनाने के कर्तव में सदा ततपर रहना है सब को दुखों से लिब्रेट कर गाइड बन मुक्ती जीवन मुक्ती का रास्ता बताना है जीवन मुक्ती का रास्ता बताना है अच्छा गीत है बहुत बड़िया गीत है कौन सा होगा गीत तुम्हें पाके हमने जहां पा लिया है जमी तो जमी आस्मा पा लिया है अच्छा ओम शांते बच्चों ने गीत सुना बच्चे कहते हैं हम स्वर्ग की राजाई का वर्षा पाते हैं उसे कभी कोई जला ना सके कोई छीन ना सके ना फियर फ्री ऐसा वर्षा मिलता है कोई डर नहीं है इंकम टेक्स का डर ये फलाना आपके कहते हैं ऐसा वर्षा पाते हैं जिसे कोई जला ना सके छीन ना सके वह वर्षा हमसे कोई जीत ना सके आत्मा को बाप से वर्षा मिलता है और ऐसे बाप को बरोबर मात पिता भी कहते हैं मात पिता को पहचानने वाला ही इस संस्था में आ सकता है बाप भी कहते मैं बच्चों के सम्मुख पृतक्ष हो पड़ाता हूं राजयोग सिखाता हूं बाबा सामने है कौन है सामने कौन सुना रहे मुल्ली बाबा की मुल्ली बाबा सुनाते बच्चे आकर बेहत के बापको अपना बनाते है जीते जी धर्म के बच्चे जीते जी लिये जाते हैं आप हमारे हैं और हम आपके हैं तुम हमारे क्यों बने हूँ? कहते हो बाबा आपसे स्वर्ग का वर्षा लेने हम आपके बने हैं क्यों बनें बाबा से बाबा से स्वर्ग का वर्षा लेने के लिए हम बाबा के बने हैं अच्छा बच्चे ऐसे बाप को कभी फार्कति नहीं देना नहीं तो नतीजा क्या होगा चंडी का देवी का देखा था ना नहीं तो नतीजा क्या होगा तो बाबा ने का स्वर्ग की राजाई का पूरा वर्षा तुम पा नहीं सकेंगे बाबा मम्मा महराजा महरानी बनते हैं तो पुर्शारत कर फिर इतना वर्षा पाना है परंतु बच्चे पुर्शारत करते करते फिर फार कती दे देते हैं फिर जाकर विकारों में खसते हैं वा हेल में गिरते हैं नरक में और गिरते जाते हैं हेल नर्क को heaven स्वर्ग को कहा जाता है कहते हैं हम सदा स्वर्ग के मालिक बनने के लिए बाप को अपना बनाते हैं क्योंकि अभी हम नर्क में हैं heavenly god father जो स्वर्ग का रचेता है वो जब तक ना आये तब तक कोई heaven जा ना सके उनका नाम ही है heavenly god father यह भी तुम अभी जानते हो बाप कह रहे हैं बच्चे तुम समझते हो पर उबर बाप से वर्सा पाने के लिए हम बाप के पास आए है 5000 वर्ष पहले मुवफिक परन तु फिर भी परन तु फिर भी यह आवाज नहीं आ रहे हैं आ रही है परन्तु फिर भी चलते चलते माया के तूफान एक दम बर्बाद कर देते हैं फिर क्या होता आगे फिर पड़ाई को छोड़ देते हैं गोया मर गए इश्वर का बन कर फिर अगर हाथ छोड़ दिया तो गोया नई दुनिया से मर कर पुरानी दुनिया में चला गया Heavenly Godfather इन नर्क के दुख से लिबरेट कर फिर गाइड बन स्वीट साइलेंस होम में ले जाते हैं जहां से हम आत्माय आई हैं फिर स्वीट हैविन की राजाई देते हैं दो चीज देने बाप आते हैं कौन से दो चीज देने बुक्ति और जीवन बुक्ति और और कौन से सिंपर वो सही है वो सही है बाबा ने अलग शब्दों में का हाँ बाबा दो चीज देने के लिए आते हैं गती और सदगती गती और सदगती सत्यूग है सुक धाम कल यूग है दुख धाम और जहां से हम आतमा आती हैं वह है शांती धाम यह बाप है ही शांती दाता सुक दाता फॉर फ्यूचर इस अशांत देश से पहले शांती देश में जाएंगे उसको स्वीट साइलेंस होम कहा जाता है हम रहते ही वहाँ है यह आतमा कहती है कि हमारा स्वीट होम वह परमधाम है फिर हम जो इस समय नौलेज पढ़ते हैं उससे हमको स्वर की राजधानी मिलेगी बाप का नाम ही है इस इसंतर में बाबा का नाम क्या हुआ है बाप का नाम ही है क्या नाम है heavenly god father liberator guide knowledge full blissful ग्यान का सागर कितने सारे नाम बाबा के नहम दिल भी है सब पर रहम करते हैं सब ही दुख से चूट जाते हैं अब दुख तो जानवर आदी सब को होता है न कोई को मारो तो दुख तो होगा न बाप कहते हैं मनुष्य मात्र तो क्या सब ही को आकर मैं दुख सेलिबरेट करता हूं परंतु जानवरों को तो नहीं ले जाएंगे यह मनुश्यों की बात है ऐसा बेहत का बाप एक ही है बाकि तो सब दुर गती में ले जाते हैं सद गती गती सद गती तो शुबाबाई करते हैं तुम बचे जानते हो बेहत का बाप ही स्वर्ग की वर्सा देते हैं न उच ते उच एक बाप है सभी भक्त उस भगवान बाप को याद करते हैं फिर्शन भी गौड को याद करते हैं Heavenly God Father है शिव वही नौलेशफुल और ब्लिसफुल है इसका अर्थ भी तुम बच्चे जाते हैं अब तुम्हारे में भी नंबर वार हैं कोई तो बिलकुल ऐसे हैं जो कितना भी ग्यान का श्रंगार करो फिर भी कितना भी उन पर ग्यान का श्रंगार करो फिर भी विकारों में गिरेंगे गंदी दुनिया देखेंगे कई बच्चे पुर दीप माला देखने जाते हैं वास्तों में हमारे बच्चे या जूटी दीप माला देख नहीं सकते परन तु ज्ञान नहीं है तो देल होगी तुम्हारी दीवाली तो है सत्युग में जबकि तुम समपूरण पवित्र बन जाते हो सची सची दीवाली आगे बढ़ रहे है आत्मा की प्रोग्रेस हो चुकी है कम्प्प्लीट बन चुके है तो उसमें खुषी है अभी क्या है इस समय दीवाली क्या कहें नर को और बढ़ता जा रहा है रावन दशेरा हर बर रावन को और बड़ा-बड़ा बनाते जा रहे हैं तो ये दिवाली सच्ची तो नहीं होई ना सच्ची दिवाली जहाँ खुद में इंप्रूमेंट है कम्प्लीट पवित्र बन चुके हैं तब खुशियां मना रहे हैं तो बाबा केते हैं वो तुमारी सच्ची दिवाली है तुम बच्चों को समझाना है कि बाप आते ही है स्वीट होँवा स्वीट हैविन में ले जाने पढ़ेंगे धार्ना करेंगे वही स्वर्ग की राजधानी में आएंगे परंतु परंतु क्या चाहिए बताँ डैश परंतु डैश भी चाहिए न परंतु जो अच्छी रिती पढ़ेंगे धार्ना करेंगे वही स्वर्ग की राजधानी में आएंगे परंतु भी चाहिए न परंतु तकदीर भी चाहिए न श्रीमत पर नहीं चलेंगे तो श्रेश नहीं बनेंगे यह है श्री शिव भगवानु बाज जब तक मनुष्यों को बाप की पहचार नहीं मिली है तब तक भक्ती करते रहेंगे जब निश्य पक्का हो जाएगा तो फिर भक्ती आपे ही छोड़ेंगे तुम हो होलिनेस गौड फार्दर के डारेक्षन अनुसार तुम सभी को पवित्र बनाते हों किस अनुसार गौड फार्दर के डारेक्षन अनुसार वह तो सिर्फ हिंदूओं को वह मुसलमानों को कृष्यन बनाएंगे तुम तो आसुरी मनुष्यों को पवित्र बनाते हो जब पवित्र बने तब हैविन वह सुईट होम में जा सके नन बट वन तुम सिवाए एक बाप के और कोई को भी याद नहीं कर सकते एक बाप से ही वर्सा मिलना है तो जरूर उस एक बाप को ही याद करेंगे तुम पवित्र बन औरों को पवित्र बनाने की मदद करते हो जो हमारे अब जो Festivals है दुनिया में भी मनाये जाते बाबा के घर में भी मनाये जाते हर तरह के Festivals मनाये जाते इन सभी festivals के मनाने का उद्देश क्या है उद्देश क्या है क्यों बाबा के घर में ये सारे festivals मनाए जाते संगम की यादगार है और ये activities कराए जाते ये सब क्यों उद्देश क्या होता हाँ सेवाथि पढ़ाई भी है सीखते भी है मुख्य उद्देश होता है कि हमारी purity किस बड़े हमें वो जानकारी मिले है न अब जैसे देखो देखा न ड्रामा कितनी सारी चीजे समझ में आई न क्यों वो चंडी का देवी बनती है क्यों वो लक्षमी देवी बनती है क्यों हनुमान जी बनते है उद्देश क्या है नॉलेज बड़े और हमारी purity बड़े हम बाप के समीब बाप समान बनते चाहें तो बाबा कहते तुम तो आसुरी मनुश्यों को पवित्र बनाते हो जब पवित्र बने तब हैविन वसुई ठूम में जा सके नन बटवन तुम सिवा एक बाप के और कोई को याद नहीं करते हो एक बाप से ही वर्सा मिलना है तो जरूर उस एक बाप को ही याद करेंगे तुम पवित्र बन औरों को पवित्र बनाने की मदद करते हो तुम होली नन्स पवित्र भी बनाते हो और सभी आत्माओं का एक गौड़ फादर से बुद्धी योग जुटाती हो गीता में भी है न कि दे सहीत दे के समय संबंद छोड़ आपको याद करो देहिक संबंद छोड़ आत्मिक संबंद तो रखने है देहिक संबंद छोड़ अपने को आत्मा समझ बापको याद करो फिर नौलेज को धारन करने से ही राजाई मिलेगी बाप की याद से ही ever healthy बनेंगे और knowledge से ever wealthy बनेंगे बाप तो है ही ज्यान सागर सभी वेदो शास्त्रों का सार बतलाते हैं ब्रह्मा की हाथ में शास्त्र दिखाते हैं तो यह ब्रह्मा है श्यू बाबा इनके द्वारा सभी वेदो शास्त्रों का सार समझाते हैं वह है ज्यान का सागर इनके द्वारा तुमको knowledge मिलती रहती है तुम्हारे द्वारा इनके द्वारा ब्रह्मा के द्वारा तुमको knowledge मिलती रहती है तुम्हारे द्वारा फिर औरों को मिलती रहती है कई बच्चे कहते हैं बाबा हम यह रुहानी hospital खोलते हैं जहां रोगी मनुश्या कर निरोगी बनेंगे बाबा के सेंटर्स खोलते हैं और स्वर्ग का वर्षा लेंगे अपना जीवन सफल करेंगे बहुत सुख पाएंगे लेकिन पहले अलग था लेकिन अभी कोई ऐसे ही सेंटर नहीं खोल सकता कई सारे नियम होते अपने आप थोड उनको मिलेगी बाबा ने उस दिन भी समझाया था कि गीता भागवत वेद उपनिश्यदादी सब जो भी भारत के शास्त्र हैं यह शास्त्र अध्यन करना यग्य तप व्रत नेम तीर्थादी करना यह सब क्या है भक्ति मार्ग के क्या कहेंगे साइड की सीन सीनरी है इसे मिलता कुछ नहीं है और और क्या है यह सब एंटरेटेन्मेंट है फिर से सुनो बाबर कहते हैं बाबा ने उस दिन भी समझाया था गीता भागवत वेद उपनिश्यदादी सब जो भी भारत के शास्त्र हैं यह शास्त्र अध्यन करना यग्य तप व्रत नेम तीर्थादी करना यह सब भक्ति मार्ग की सामगरी रूपी छाच है छाच क्या होता है पानी बहुत सारा दही थोड़ा सा एक ग्लास पानी तो दो चम्मस दही उसमें से मख़न निकाला हुआ होता है छाच बनता है एक चाच भी बनता है और दूसरा लसी भी बनती है वहाँ पे जो गुजरात में लसी बनती है न वो ऐसे पानी जैदा उसमें दो दही दो चम्मस दही हाँ फिर उसको फिर चाँच वो भी होता है जो दही से बनता है मक्खन निकालते है वो भी है तो बाबा कहते है चाँच है और बाबा हमें क्या सुना रहे है असली ग्यान असली मक्खन हम ले रहे हैं और वहाँ पर जो है वो मक्खन निकल चुका है चांच है यहाँ पर असली मक्खन जो आत्मा हेल्दी वेल्दी बनती है अच्छा एक ही श्रीमत भगवद गीता के भगवान से भारत को मक्खन मिलता है श्रीमत भगवद गीता को भी फिर खंडन कर दिया है जो ग्यांस आगर पतित पावन निराकार परम पिता पर मात्मा के बदले कैसे खंडन किया है भगवद गीता को जो ग्यांस आगर बाबा के बदले श्री कृष्ण का नाम डालकर छांच बना दिया है एक ही कितनी बड़ी भारी भूले अभी तुम बच्चों को ग्यान सागर डारेक्ट ग्यान दे रहे हैं अभी तुम जानते हो कि यह स्रश्टी चक्र कैसे फड़ता है यह स्रश्टी रूपी जाड की व्रद्धी कैसे होती है तुम ब्राम्मण हो चोटी और श्यू बाबा है ब्राम्मणों का बाप फिर ब्राम्मण से देवता फिर शत्रिय वैश्य शुद्र बनेंगे यह हो गई बाजोली बाजोली का खेल समझते न वो बच्चे कुल्टाई खाते ना सिर और पैर जहां एक साथ होते हैं फिर गोल घूमते हैं फिर ऐसे तो इसको बाबा कहते हैं बाजोली इसको चौरासी अब वो तो मुझे नहीं पता लेकिन बाजोली हाँ ऐसे ऐसे हाँ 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 हुई तो इसको बाबा कहते हैं तुम बाजोली खाते हो इसको चौरासी जन्मों का चक्र कहा जाता है वेद सम्मेलन करने वालों को भी तुम समझा सकते हो कि भक्ति है छाच और घ्यान है मखन जिससे मुक्ती जीवन मुक्ती मिलती है अब अगर तुमको विस्तार से ज्यान समझना है रिवत होकर सुनो ब्रह्मा कुमारियां तुमको समझा सकते हैं शास्त्रों में भी लिखा हुआ है भीश्म पितामा अश्वत्थामा आदी को पिछाडी में इन बच्चों ने ग्यान दिया है अंत में यह सब समझ जाएंगे कि यह तो ठीक कहते हैं अंत में आएंगे जरूर तुम प्रदर्श्री करते हो कितने हजार मनुष्य आते हैं पर अंतु निश्य बुद्धी सब थोड़े ही बन जाते कोटों में कोई ही निकलते हैं जो अच्छी रीती समझ कर फिर निश्य करते हैं कोटों में कोई तो यहां पर जो मुरली सुनने बैठे वो कौन है कोटों में कोई कोई में भी कोई हम बाबा के सिखी लदे बच्चे अच्छा अब माते शुरी जी के महावाक्य है हिडिक है यह ईशुरी सच संग कॉमन सच संग नहीं है अपना यह जो इशुरी सत्संग है common सत्संग नहीं है यह है इशुरी school और college ना मम्मा कह रहे औरों की तरह यह सत्संग नहीं है यह वहाँ गए कथा हुई और बैठ गए यह college है, university है जिस college में अपने को regular study करनी है बाके तो सिर्फ सत्संग करना, थोड़ा समय वहाँ सुना फिर तो जैसा है वैसा ही बन जाता है क्योंकि वहाँ कोई regular पढ़ाई नहीं मिलती है जहां से कोई प्रालब्द बने इसलिए अपना सत्संग नहीं है अपना तो इशुरी college है जहां परमात्मा बैठ हमें पढ़ाते हैं परण कर उच पद को प्राप्त करते हैं जैसे रोजाना स्कूल में मास्टर पढ़ाए डिगरी देता है वैसे यहां भी स्वें परमात्मा गुरू, पिता, टीचर के रूप में हमको पढ़ाए सर्वोत्तम, देवी, देवता, पद, प्राप्त कराते हैं इसलिए इस स्कूल में जॉइंट होना जरूरी है यहां आने वाले को यह knowledge समझना जरूर है अब यहां कौन सी सिक्षा मिलती हैं? इस सिक्षा को लेने से हमको क्या प्राप्ति होगी? यह तो जान चुके हैं यहां कौन सी सिक्षा मिलती है और इस सिक्षा को लेने से हमको क्या प्राप्ति होगी? कि हमको खुद परमात्मा आकर डिगरी पास कराते हैं और फिर एक ही जनम में सारा कोर्स पूरा करना है तो जो शुरू से लेकर अंत तक इस ज्ञान के कोर्स को पूरी रीती उठाते है वो फुल पास होंगे बाकिये जो कोर्स के बीच में आएंगे वो इतनी नॉलेज को उठाएंगे नहीं उन्हों को क्या पता आगे का कोर्स क्या चला इसलिए यहां रेगुलर पढ़ना है इस नॉलेज को जानने से ही आगे बढ़ेंगे इसलिए रेगुलर स्टडी करनी है रेगुलर पढ़ना है अच्छा दूसरी मुरली मम्मा की ही परमात्मा का सच्चा बच्चा बनते कोई संशय में नहीं आना चाहिए कोई डाउट नहीं रखना है जब परमात्मा खोद इस रश्टी पर उत्रा हुआ है तो उस परमात्मा को हमें पक्का हाथ देना है लेकिन पक्का सच्चा बच्चा ही बाबा को हाथ दे सकता है भगवान भी किसका सुईकार करेगा? भगवान भी किसका सुईकार करेगा? जो आज्याकारी होगा अपर आउट किया तो एक ले एक और इस बाब का हाथ कभी नहीं छोड़ना अगर छोड़ेंगे तो फिर निधन का बन कहां जाएंगे? और फन हो बाबा कहते कहां जाएंगे? जब परमात्मा का हाथ पकड़ लिया तो फिर सुक्षम में भी यह संकल्प नहीं आना चाहिए कि मैं छोड़ दूँ वा संशय नहीं आना चाहिए पता नहीं हम पार करेंगे वा नहीं कोई ऐसे भी बच्चे होते हैं जो पिता को ना पहचानने के कारण पिता के भी सामने पढ़ते हैं मतलब सामना करते हैं जवाब सवाब सवाल सामने पढ़ते हैं और ऐसे भी कह देते हैं अगर ऐसा ख्याल आया तो ऐसे ना लायक बच्चे की संभाल पिता कैसे करेगा फिर तो मानो की गिरा की गिरा क्योंकि माया तो गिराने की बहुत कोशिश करती है माया तो बैठी ही है ये हमारे राज में ही रहें क्यों परिक्षय तो अवश्य लेगी कि कितने तक योधा रुस्तम पहलवान है परिक्षय तो अन्तर तक आएंगे ना अब यह भी जरूरी है जितना जितना हम प्रभू के साथ रुस्तम बनते जाएंगे शक्ति शाली बनते जाएंगे, उतना उतना, जितना जितना हम रुस्तम बनते जाएंगे, उतना उतना, माया भी रुस्तम होते लड़ेगी, हाँ, उतना उतना माया भी रुस्तम बन, हमको गिराने की कोशिश करेगी, जोड़ी पूरी बनेगी जितना प्रभु बल्वान है तो माया भी उतनी बल्वानी दिखलाएगी परन्तु अब देखो जिस लेबल का अब कोई UPSC का एक्जाम दे रहा है तो उसके पास पेपर भी तो उसी लेबल का आएगा ना एम बीए कर रहा है उसी लेबल का पेपर आ आएगा आप पेपर पास करते करते आप आगे पोंच गये तो उसी लेबल का पेपर आएगा ना अब हम सोचे हमारे पास इतनी बड़ी परिस्तिती क्यों आई प्राप्ती भी तो इतनी बड़ी चाहिए ना तो बाबा कहते है तो माया भी उतना ही बल्वानी दिखलाएगी परंतु अपने को तो पक्का निश्य है कल की मुरली भी थी ना निश्य बुद्धी विज्यनती और दूसरा निश्य क्या था सफलता बर्थ राइट है सफलता मेरा बर्थ राइट है ये नशा ये निश्य होना चाहिए तो आज मम्मा भी कह रहे परंतु अपने को तो पक् आखरीन भी परमात्मा महान बल्वान है आखरीन भी मतलब परमात्मा ही महान बल्वान है आज जो हम यह दिपावली मना रहे हैं तो इसका भी कंक्लूजन क्या है बुराई पर अच्छाई की जीत जो ऐसे लिखते थे उसमें लास्ट में कंक्लूजन लिखते थे यही होता था बुराई पर अच्छाई की जीत तो आकरीन भी परमात्मा बल्वान है आकरीन उनकी जीत है श्वासों श्वास इस विश्वास में इस्तित होना है माया को अपनी बल्वानी दिखला नहीं है माया को अपनी बल्वानी दिखला नहीं है वो प्रभू के आगे अपनी कमजोरी नहीं दिखाएगी बस एक बारी भी कमजोर बना तो खलास हुआ इसलिए भल माया अपना फोर्स दिखलाए परन्तु अपने को माया पती का हाथ नहीं छोड़ना है किसका शुबाबा का हाथ नहीं छोड़ना है वो एक गीत भी बनाए न निरबल की लड़ाई बलवान से ये कहानी ये दिये की और तुफान की कितने तुफान आए लेकिन वो दीपक जो है जगता रहा आखिर वो तुफान की हार होगी आज दीपावली अम्मन आते हैं दीपक जगाते हैं कितने भी तुफान आए लेकिन यदि बाबा की याद का दीपक है वो निरंतर जगता रहेगा तो बाबा करते अपने को माया पती का हाथ नहीं छोड़ना है वो हाथ पूरा पकड़ा तो मानो उनकी विजय है जब परमात्मा हमारा मालिक है तो हाथ छोड़ने का संकल्प नहीं आना चाहिए मैं शाम को इवनिंग बॉक एक बारी कर रही थी रात में तो एक छोटा पैट अपने मालिक के साथ में वो भी था तो थोड़े देर के बाद तीन चार बड़े बड़े कुत्ते आ गए और वो छोटा पैट जो था उसके सामने आके शामना करने लगे तो वो जो छोटा था वो भी बड़ाबरे से सामना कर रहा था किस दंप है का मालिक था ना साथ में मालिक था ना यदि वो अकेला होता तो वो सामना कर पाता तो वो छोटे पैट को भी इतनी अकल है कि मेरे साथ मेरा मालिक है वो मुझे कुछ नहीं होने देगा तो बाबा के थे हम कौन है फिर हमें अपने आप पर इतना वे वो आएंगे परिस्तिती आएंगी लेकिन हमने तो उसका हाथ पकड़ा है न हमारा कमपैनियन तो बाबा है न तो हमेशे सेफ है तो बाबा कहते ही तो हाथ छोड़ने का संकल्प नहीं आना चाहिए पर मात्मा कहता है बच्चे जब मैं खुद स समर्थ हूं तो मेरे साथ होते तुम भी समर्थ अवश्य बनेंगे समझा समझा बच्चे अच्छा अब बाबा का आज विशे सियात प्यार है मीठे मीठे सिकी लधी सिकी लदे ज्यान लकी सितारों प्रती मात पिता बाब दादा का नंबर वार पुर्शारत अनुसार यद प्यार और गुड़ मोर्निग रुहानी बाब के रुहानी बचों को नमस्टे धारना के लिए मुख्यसार पहला पाइंट पवित्र बन आप समान पवित्र बनाना है। पवित्र बन्म आप समान पवित्र बनाना है एक बाप के सिवाए किसी को भी याद नहीं करना है एक बाप के सिवाए किसी को भी याद नहीं करना है सेकेंड पॉइंट अनेक आत्माओं की आशिर्वाद लेने के लिए रूहानी होस्पिटल खोलनी है सब को गती सद्गती की रहा बतानी है सब को गती सद्गती की रहा बतानी है वर्दान ब्रह्मा बाप को फालो कर फर्स्ट ग्रेड में आने वाले समान भव सभी बच्चों का ब्रह्मा बाप से बहुत प्यार है और प्यार की निशानी है समान बनना इसमें सदा यही लक्ष रखो कि पहले मैं इर्ष्या वर्ष पहले मैं नहीं वो नुक्सान करता है लेकिन किस में पहले मैं फालो फादर करने में पहले मैं कहा और किया तो फर्स्ट के साथ में आप भी फर्स्ट हो जाएंगे त्याग करने में तपस्या करने में सेल्फ को चेंज करने में पहले मैं यह बाप अने कहा है जैसे ब्रह्मा बाप नंबर वन बने ऐसे फालो करने वाले भी नंबर वन का लक्ष रखो ओटे सो अवल अर्जुन सबको फर्स्ट में आने का चांस है फर्स्ट ग्रेड बेहद में है कम नहीं इसका क्या मतलब है फर्स्ट ग्रेड बेहद में या कम नहीं मतलब बाबा केता है न ओटे सो अवल अरजुन सबको फरस्ट में आने का चांस है जो ओटे सो अरजुन अब बाबा ने वैसे तो फरस्ट तो फरस्ट एक ही होता है नमबर में 16,108 बाबा ने एक मुरली में ये भी कहा था जब मुझे समर्पेत होना था ये मुझे याद है ये लाइन बाबा ने कहा था कि 108 की माला बनती है लेकिन यदि आप उर्शारत करो तो बाबा 109 की भी माला बना देगा हाँ ये भी मैं लगा दूँगा तो बोबे फर्स्ट ग्रेट है ना तो ये है लकुं से वो फर्स्ट ग्रेट कम नहीं है बेहद में है और लोग भी पर्स्ट में आ सकते हम ये नहीं सोचँए ये फर्स्ट आगे तो यही आएँगे आप अमारा क्या नंबर हम का बाबा कलया तो करो बाबा आगी रख देगा सीट बनो तो समान ना तो ये अच्छा श्लोगन है कि मैं 108 की लडियां भी बना दूगा और एक 108 की लडियां भी बना दूगा अच्छा स्लोगन है सफलता मूरत बनना है सफलता मूरत बनना है, तो स्वा सेवा और औरों की सेवा साथ साथ करो, अब ये भी नहीं कि औरों की सेवा करें, खुद की सेवा ना करें, खुद पर ध्यान ना दें, दोनों का ही, कल भी बाबा ने कहा था ना, बैलेंस चाहिए, बैलेंस होगा तो ब्लैसिंग्स मिलें, तो स्वा सेवा और औरों की सेवा साथ साथ करो अच्छा अब एक तिशारे जिसकी सेवा निर्विघन है निर्विघन सेवा से आटोमेटिक मांक्स बढ़ती जाती है जो किसी भी बात से चाहे कर्म से चाहे वाणी से चाहे मंसा से किसी को सुख देता है उसकी मांक्स जमा होती है इसलिए सुख स्वरूप बनकर सुख दो और सुख लो दुआएं लो दुआएं दो इसमें कोई महनत नहीं है इससे बहुत जल्दी माया जीत बन जाएंगे अब इसका डेटेल दीदी करेंगे, हम बख भी इसी पर है, ठीक है, जो पी अनॉसमेंट सुनेंगे,